हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pariksha Plan में। तो आज के वीडियो में भारत के उच्च न्यायालयों के बारे में जानेंगे, भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं और उनकी स्थापना किस वर्ष की गई। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये वीडियो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं। तो वर्तमान में भारत में कुल 25 उच्च न्यायालय हैं। सामान्यतः प्रत्येक राज्य में एक उच्च न्यायालय होता है, लेकिन संविधान के अनुसार दो या दो से अधिक राज्यों के लिए भी एक ही उच्च न्यायालय हो सकता है। ये अनुच्छेद 231 में बताया गया है कि सामान्यतः प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होता है, लेकिन अनुच्छेद 231 में बताया गया है कि दो या दो से अधिक राज्यों के लिए भी एक ही उच्च न्यायालय हो सकता है। अब जानेंगे कि सबसे पहले कौन-कौन से उच्च न्यायालय स्थापित किए गए। तो अठारह सौ बासठ में स्थापित कलकत्ता उच्च न्यायालय भारत का सबसे पुराना उच्च न्यायालय है। उसी वर्ष बॉम्बे और मद्रास उच्च न्यायालयों की भी स्थापना की गई। यानी अठारह सौ बासठ में तीन उच्च न्यायालय स्थापित किए गए। कौन-कौन से किए गए? कलकत्ता उच्च न्यायालय, बॉम्बे उच्च न्यायालय और मद्रास उच्च न्यायालय। ये तीन सबसे पुराने हैं, ये बात याद रखनी है। और इनकी स्थापना कब की गई? अठारह सौ बासठ में। अब भारत में वर्तमान में 25 उच्च न्यायालय हैं, तो उनके नाम, स्थापना वर्ष, प्रादेशिक क्षेत्राधिकार और खंडपीठ के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। कोलकाता उच्च न्यायालय, इसकी स्थापना अठारह सौ बासठ में हुई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है इसका पश्चिम बंगाल, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में, और खंडपीठ एक कहाँ पर है इसकी? कोलकाता पोर्ट ब्लेयर की बेंच। बम्बई, इसकी स्थापना कब हुई? अठारह सौ बासठ में हुई। इसका प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है महाराष्ट्र, दादरा और नगर हवेली, गोवा, दमन व दीव। खंडपीठ है इसकी मुंबई, पणजी, औरंगाबाद और नागपुर में बेंच। चेन्नई यानी इसी को ही मद्रास उच्च न्यायालय कहा जाता था, इसकी स्थापना अठारह सौ बासठ में हुई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है इसका तमिलनाडु और पांडिचेरी। खंडपीठ चेन्नई, मदुरै में बेंच। इलाहाबाद उच्च न्यायालय, इसकी स्थापना अठारह सौ छियासठ में हुई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है इसका उत्तर प्रदेश। खंडपीठ इलाहाबाद, लखनऊ में बेंच।
कर्नाटक उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? अठारह में हुई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है इसका कर्नाटक और खंडपीठ बंगलुरु, धारवाड़ और गुलबर्गा में बेंच। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना 1916 में हुई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है बिहार, खंडपीठ है पटना। जम्मू एवं कश्मीर उच्च न्यायालय की स्थापना 1928 में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है जम्मू एवं कश्मीर और लद्दाख और खंडपीठ है इसकी श्रीनगर और जम्मू। पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ और इसकी जो खंडपीठ है वह चंडीगढ़ है। गुवाहाटी उच्च न्यायालय की स्थापना 1948 में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है इसका असम, नागालैंड, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश। खंडपीठ गुवाहाटी, कोहिमा, आइजोल और ईटानगर में बेंच। ये प्रश्न पूछा गया है कि गुवाहाटी जो उच्च न्यायालय है उसका प्रादेशिक क्षेत्राधिकार कहाँ कहाँ पर है, तो ये प्रश्न पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है ये, तो याद रखना है। गुवाहाटी का प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है असम, नागालैंड, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश में। अगला है उड़ीसा उच्च न्यायालय, इसकी स्थापना 1948 में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है उड़ीसा और खंडपीठ है कटक। राजस्थान उच्च न्यायालय, इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है राजस्थान और खंडपीठ है जोधपुर। तो मुख्य खंडपीठ इसकी जोधपुर में है और बेंच है इसकी जयपुर में। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना 1956 में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है मध्य प्रदेश, खंडपीठ जबलपुर है, बेंच इंदौर और ग्वालियर में है। केरल उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है केरल और लक्षद्वीप पर, खंडपीठ है एर्नाकुलम। गुजरात उच्च न्यायालय की स्थापना 1960 में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है गुजरात और खंडपीठ है अहमदाबाद। दिल्ली उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार दिल्ली है और खंडपीठ इसकी दिल्ली है। हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार हिमाचल प्रदेश पर और खंडपीठ इसकी शिमला में है। सिक्किम उच्च न्यायालय, इसकी स्थापना 1975 में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार सिक्किम है और खंडपीठ गंगटोक में। छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय की स्थापना 2000 में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार छत्तीसगढ़ है और खंडपीठ है बिलासपुर।
उत्तराखंड उच्च न्यायालय की स्थापना 2000 में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार उत्तराखंड है और खंडपीठ है नैनीताल। झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना 2000 में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है झारखंड और खंडपीठ है रांची। त्रिपुरा उच्च न्यायालय की स्थापना 2013 में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है त्रिपुरा और खंडपीठ है अगरतला। मणिपुर उच्च न्यायालय की स्थापना 2013 में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है मणिपुर और खंडपीठ इसकी इम्फाल में है। मेघालय उच्च न्यायालय की स्थापना 2013 में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार मेघालय पर है और खंडपीठ शिल्लांग में। आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना 2019 में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार आंध्र प्रदेश है और खंडपीठ अमरावती में है। तेलंगाना उच्च न्यायालय की स्थापना 2019 में की गई। प्रादेशिक क्षेत्राधिकार तेलंगाना है और खंडपीठ हैदराबाद में है। तो ये भारत के कुल 25 उच्च न्यायालय हैं जिनकी स्थापना वर्ष, प्रादेशिक क्षेत्राधिकार और खंडपीठ के बारे में पढ़ लिया। अब इसमें जो महत्वपूर्ण है, क्या याद रखना है? जिस उच्च न्यायालय का प्रादेशिक क्षेत्राधिकार एक या एक से अधिक राज्यों पर है तो वो याद रखना है, उस उच्च न्यायालय के बारे में अवश्य याद रखना है। जैसे कोलकाता का प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है पश्चिम बंगाल, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पर। ऐसे ही बॉम्बे जो उच्च न्यायालय है, इसका प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है महाराष्ट्र, दादर और नगर हवेली, गोवा, दमन व दीव। चेन्नई का भी याद रखना है, तमिलनाडु और पांडिचेरी। जम्मू कश्मीर का याद रखना है, प्रादेशिक क्षेत्राधिकार जम्मू एवं कश्मीर और लद्दाख। पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय का याद रखना है, पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ और गुवाहाटी का याद रखना है, इससे प्रश्न पूछा गया है। तो ये 25 उच्च न्यायालय थे। अब पढ़ लेते हैं उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति। तो संविधान के अनुच्छेद 217 के तहत याद रखना है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा भारत के मुख्य न्यायाधीश सीजेआई राज्य के राज्यपाल के परामर्श से की जाएगी। यानी कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति जो है वह राष्ट्रपति द्वारा भारत के मुख्य न्यायाधीश और जिस राज्य में न्यायाधीश की नियुक्ति होनी है उस राज्य के राज्यपाल के परामर्श से की जाएगी। ये किसमें लिखा है? लिखा है ये अनुच्छेद 217 में।
मुख्य न्यायाधीश के अलावा किसी अन्य न्यायाधीश की नियुक्ति के मामले में उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श किया जाता है। यानी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति के अलावा किसी अन्य न्यायाधीश की नियुक्ति जब की जाती है तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श किया जाता है। तो अनुच्छेद याद रखना है, अनुच्छेद 217। तो आज की वीडियो में भारत के उच्च न्यायालयों के बारे में पढ़ा, भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं, सर्वप्रथम किन उच्च न्यायालयों की स्थापना की गई, उच्च न्यायालयों की स्थापना वर्ष, प्रादेशिक क्षेत्राधिकार और खंडपीठ के बारे में जाना। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसी एक और इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।